केंद्र सरकार की ओर से नागरिकता संशोधन अधिनियम को लेकर बड़ा फैसला सामने आया है। आखिर पांच साल के लंबे इंतजार और कई विरोध प्रदर्शन के बाद केंद्र सरकार ने CAA को पूरे देश में लागू कर दिया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने नागरिकता संशोधन अधिनियम के नियमों को लेकर सोमवार को अधिसूचना जारी कर दी है। इसके तहत तीन पड़ोसी देश के अल्पसंख्यकों को भारत की नागरिकता मिल सकेगी। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। मैं हूं सपना और आप देख रहे हैं प्रदेश तक। दरअसल साल 2019 में ही नागरिकता संशोधन अधिनियम को लेकर लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों में पारित कर दिया था। दोनों सदनों में पास होने के बाद CAA को 10 जनवरी 2020 को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल चुकी थी, लेकिन देश में इस नियम के खिलाफ चल रहे विरोध प्रदर्शन के कारण अभी तक इसे लागू नहीं किया जा सका था। जिसके बाद अब पांच साल के बाद 2024 में केंद्र सरकार ने CAA के नियमों की अधिसूचना जारी कर इसे देश भर में लागू कर दिया है। आपको बता दें कि CAA के तहत इसमें अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के अल्पसंख्यकों को भारत की नागरिकता मिल सकेगी। इसके नियमों के मुताबिक नागरिकता से जुड़े अधिकार केंद्र सरकार के हाथ में होंगे। वहीं केंद्र सरकार ने इसके आवेदकों के लिए एक पोर्टल भी तैयार किया है, जिसके जरिए आवेदक ऑनलाइन आवेदन भर पाएंगे। क्योंकि ये पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। वहीं भारतीय नागरिकता केवल उन्हें मिलेगी जिन्होंने बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत में शरण ले ली थी। इन तीन देशों के लोग ही नागरिकता के लिए आवेदन करने के योग्य होंगे। साथ ही केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने CAA को लेकर अपने official social media handle X से ट्वीट कर जानकारी साझा कर लिखा है कि मोदी सरकार ने आज नागरिकता संशोधन नियम 2024 को अधिसूचित कर दिया है। ये नियम अब पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में धार्मिक आधार पर प्रताड़ित अल्पसंख्यकों को हमारे देश में नागरिकता प्राप्त करने में सक्षम रहेगा। ये के पूरे देश में लागू होने के बाद कई लोग सरकार के पड़ोसी देशों में मौजूद अल्पसंख्यकों को लेकर उठाए गए इस कदम का सराहना कर रहे हैं, तो वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस फैसले से नाखुश हैं और इसका विरोध कर रहे हैं। साथ ही कई लोग इसे आगामी चुनाव से जोड़कर सरकार की चुनाव रणनीति बता रहे हैं। आप ऐसे ही देश और दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ Pradesh Tak पर।